कि मेरे प्यारे दोस्तों है अभी राज साव है आपका नाम अजीत राज पूजी है यह जमु कश्मीर शाहे हुए है और यहां कायरोस में यह प्रसिक्षत का कारिकर है और हमारे सारे बचे तो लंगान और आंधर परदेश शाहे हुए का किसा हुए बोली का का साई हुए जम्मु कश्मीर मद्य परदेश उत्तर परदेश बिहार आंधरा जलंगना तो प्यारे दोस्तों आपने देखा कि यह पूरे हिंदुस्तान की छबी लेके आये हैं जितने भी विभीन राज हैं उनसे यह सारे बच्चे आये हुए हैं इनक पस्ञा है इसमें हमारे देश के विभीन राजियों से बच्चियों का बुलाते हैं उनको पष्डिक करते हैं और उनको एक अच्छा नाग्रिक बनाने के बार कृसिन इस अल्य Means को और ने जगों में उनको हम न्यूप्ति देक है कि सारे वंजैग करता स्वागत करता हूं और यह पर शीक्षिक साहब कितने ऐसे बैच को समाल लिए हैं इसके बार हम से बी 50 राव का धन्य बाद करता हूं जिनको ये पता है कि जिन्दगी में योगा और मोटिफेशन का महत तो क्या होता है प्यारे दोस्तों इस क्लास में मैं आपको आपको एक आ शरीर से सवल मन्द से बुलंद अगर आप हो जाएंगे तो आप जिंदगी में कुछ भी कर सकते हैं पत्थर सी हो मन्द स्पेशियां लोह सी भुधंडव है नस नस मैं हो लहरा की तभी जवानी पाती जै तो योग विद्या में पतंजली ने सारे विभिन्द शरीर के अंगो को और मक्सिक्स को मजबूत करने के लिए ज्यान दिया है आपको जो पढ़ने जा रहा हूं पतंजली योग शुत्रा क्या पढ़ने जा रहा हूं इसमें आपको बिचार दिये गए हैं कि आपका बिभार दूसरों से कैसा हो जिसे हम यामा बोलते हैं सर क्या बोलते हैं याम हमारा बेभार दूसरों के साथ कैशा हो तुन्होंने बताया है कि हमारा बेभार दूसरों के साथ अहिंसक हो गाली गलोज मार पिट नहीं हो उसको बोलते हैं अहिंसा दूसरा है सत्या हमेशा दूसरों के साथ सत्य बचन बोलें मधूर बचन बोलें प्यार से बोलें कि एक ब दूसरे पर तुम पत्थर फेकोगे तो खुद तुम एक ग्लास के घर में बैठे हो तुम पर ओकाँच गिरेगा इसलिए ये सारे ज्ञान बताएगे हैं पतंजली युक्सुत्र में तीसरा है अस्तिया चोरी चुहारी लफंगा गरिव भर्ष्टाचार नहीं बनोगे समझ क अपने जीवन में जो काम उर्जा है जो प्रकिर्टी के नियम है हर जीव जन्तू पसु पक्ष्यों मनुष के लिए उस पर हमें विवेक पूर्ण बेभार से नियंत्र रखना है नहीं तो आज कल देखते हो जहां तहां रेप मर्डर हत्याएं होती हैं तरह तरह से लोग ए काम उर्जा है प्रजिनन्ट के लिए है बन्स को आगे वरानी के लिए यह नहीं कि उसका दूर्पयोग करें जैसे अटमिक बं होता है हमको एलेक्टिक जेनरेशन के लिए यूज करना चाहिए मेडिकल में करना चाहिए नहीं तो एटम बंब बनाके हीरो सिमा नागा पर बंबाड करके मानवता का सर्वनास कर दे समझे हो ना तो यह काम उर्जा सब से घातक होगा अगर तुम दूर्पयोग करें तो योगा बताता है इस पर जंचनल करो कैसे करोगे क्या सर्वेडिकेशन से का मतलब है कि कोई भी जो हमारा सब्जेक्ट हो जो जिस पर चर्चा करनी हो गंभीता से सोचो अगर काम उर्जा के पारे में सोचो गे तो तुम्हें पता चल जाएगा कि काम उर्जा अगर हम दूर्पयोग करेंगे तो मेरा सर्वनास हो जाएगा डड़ के मारे गलत नहीं करोगा सोचिना जवनी है योगा सोचिने की प्रेड़ना देती है योगा का डेफिनेशन क्या है योगा चित्रविटी हिरोधा बोले सर्व चंचल मन है जो तरह तरह से भटकता है उसको नियंत्रन में करना ही योग विद्या है बोलो क्या है सर्व बोलते हैं रही आप, चंचल मन को नियंतरन करना ही योग विद्या है, तो रिस्ट्रें दी माइन एस्टाब, माइन एस्टाब फॉर्म ये मन ऐसे चंचल होता है, ऐसा ऐसा घूमता रहता है। कुछ लोग तरह सर से बोलते हैं ये पागल बंदर है, या कोई दिवाना है, पिछडू है, लफंगा, लुच्या है दिमाग, दिमाग को अकल नहीं है, बोलोगे मार दो, मार देगा, बोलोगे काट दो, काट दो, बोलोगे भगवान बंजा, भगवान बंजा भी बंजाएग है और फाच माज जो है यामा में कि किसी का दिया हुआ भीख मतलों अहिं व्ीक अहिंसा सत्यास जरी मत करो किसी डूसरे पर कभजा मत करो बीक मांगो मांगन मरन समान है मत कोई मांगे से मरना भाला सर्गुरु की जित भीक मांगके कि मजी आओ खून पसेंदी की कमाई खाके जीना चाहिए समझ रहे हो यह चैप्टर ही खतम होता है पहला अस्तंब है जिस तरह पेर में इतने आओं अद देख रहे हो ना टार्णिया है इसी तरह पतंजली योग सुत्र में आठ ऐसी ट्रणिया है पहला का मैंने आपको का दूसरे अज्याए सुरू करेंगे